डियर स्टूडेंट्स, मैं Amit Gautam आपके लिए ले गया हूँ इकोनॉमिक्स के MCQ questions. Question number one देखिए, व्यष्टि अर्थशास्त्र में अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन ए विशेष फर्मों का, ऑप्शन बी व्यक्तिगत कीमतों का, ऑप्शन सी उद्योगों तथा विशिष्ट वस्तुओं का, ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी ये सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, व्यष्टि अर्थशास्त्र का संबंध नहीं है कुल बचत से, ऑप्शन बी कुल निवेश से, ऑप्शन सी समूह से, ऑप्शन डी कुल मांग से। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी समूह से। अगला क्वेश्चन देखिए, व्यापक चर किसे कहते हैं? व्यापक चर किसे कहते हैं? ऑप्शन ए अर्थव्यवस्था से संबंधित बड़े योगों को, ऑप्शन बी समूह को, ऑप्शन सी औसत को, ऑप्शन डी ये सभी। तो डियर स्टूडेंट्स, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी ये सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, संपूर्ण अर्थव्यवस्था का अध्ययन अर्थशास्त्र की किस शाखा में किया जाता है? संपूर्ण अर्थव्यवस्था का अध्ययन अर्थशास्त्र की किस शाखा में किया जाता है? ऑप्शन ए सूक्ष्म अर्थशास्त्र में, ऑप्शन बी बृहत अर्थशास्त्र में, ऑप्शन सी कृषि अर्थशास्त्र में, ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी बृहत अर्थशास्त्र में। अगला क्वेश्चन देखिए, समष्टि अर्थशास्त्र का एक अन्य नाम क्या है? ऑप्शन ए राष्ट्रीय आय विश्लेषण, ऑप्शन बी स्थैतिक मुद्रा अर्थशास्त्र, ऑप्शन सी कौटिल्य अर्थशास्त्र, ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रीय आय विश्लेषण। अगला क्वेश्चन देखिए, माइक्रो तथा मैक्रो शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? ऑप्शन ए रेगनर फिश ने, ऑप्शन बी जीएस मिल ने, ऑप्शन सी गार्नर ने, ऑप्शन डी हैंसन ने। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए रेगनर फिश ने। अगला क्वेश्चन देखिए, वैश्विक आर्थिक मंदी किस वर्ष आई थी? वैश्विक का मतलब विश्व में आर्थिक मंदी किस वर्ष आई थी? ऑप्शन ए 1920 में, ऑप्शन बी 1930 में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ उनतीस में, उन्नीस सौ उनतीस में, ऑप्शन डी 1941 में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ उनतीस में। ये उन्नीस सौ उनतीस से लेकर 1933 तक चली थी। अगला क्वेश्चन देखिए, वृहत अर्थशास्त्र व बाह्य अर्थशास्त्र को एक रूप एक दूसरे के पूरक माने जाते हैं। सूक्ष्म अर्थशास्त्र व वृहत अर्थशास्त्र को एक दूसरे के पूरक माने जाते हैं। ऑप्शन ए बोल्डिंग तथा सैमसन। सॉरी, दोबारा से क्वेश्चन देखिए। सूक्ष्म अर्थशास्त्र व वृहत अर्थशास्त्र को एक दूसरे के पूरक मानते हैं। ऑप्शन ए बोल्डिंग व Samuelson, option B Ragnar Frisch, option C Harrod Domar, option D Heckscher. तो डियर स्टूडेंट्स, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखिए, माइक्रो तथा मैक्रो शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किस वर्ष हुआ था? माइक्रो तथा मैक्रो शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन ए 1933 में, ऑप्शन बी 1925 में, ऑप्शन डी 1932 में, ऑप्शन डी 1941 में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा उन्नीस सौ तैंतीस, तैंतीस में। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर दस, वणिकवादियों का विचार था कि, वणिकवादियों का विचार था कि संपूर्ण अर्थव्यवस्था का अध्ययन, ऑप्शन बी कृषि का अध्ययन, ऑप्शन सी व्यक्ति वर्ग का अध्ययन, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए संपूर्ण अर्थव्यवस्था का अध्ययन। अगला क्वेश्चन देखिए, समष्टि अर्थशास्त्र को वैज्ञानिक रूप किसने प्रदान किया? ऑप्शन ए कीन्स ने, ऑप्शन बी मिल ने, ऑप्शन सी स्मिथ ने, ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए कीन्स ने।
अगला क्वेश्चन देखिए, व्यष्टि अर्थशास्त्र का संबंध किन समस्याओं से नहीं है? ऑप्शन ए मुद्रा स्फीति से, ऑप्शन बी मुद्रा संकुचन से, ऑप्शन ऑप्शन सी आर्थिक विकास से, ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, समुच्चय का अध्ययन किस रूप में जाना जाता है? समुच्चय का अध्ययन किस रूप में जाना जाता है? ऑप्शन ए व्यष्टि अर्थशास्त्र में, ऑप्शन बी मूल्य सिद्धांत में, ऑप्शन सी सूक्ष्म अर्थशास्त्र में, ऑप्शन डी कारक मूल्य निर्धारण। ये कारक है, ये गलत टाइप हुआ है, कारक मूल्य निर्धारण है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए व्यष्टि अर्थशास्त्र में। अगला क्वेश्चन देखिए, समष्टि अर्थशास्त्र का संबंध चार कारकों से संबंधित है, यानी कि वे चार कारक कौन कौन से जिसका समष्टि अर्थशास्त्र का जिनसे संबंध है। ऑप्शन ए घरेलू फर्म सरकारी तथा मांग पूर्ति से, ऑप्शन बी घरेलू फर्म सरकारी तथा बाह्य क्षेत्र से, ऑप्शन सी घरेलू फर्म मुक्त बाजार तथा विनियमन से, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी घरेलू फर्म सरकारी तथा बाह्य क्षेत्र से। अगला क्वेश्चन देखिए, समष्टि अर्थशास्त्र तथा वास्तविक अर्थशास्त्र के मध्य अंतर है। ऑप्शन ए मौद्रिक अर्थव्यवस्था से, बी यथार्थ अर्थव्यवस्था, ऑप्शन सी आदर्श अर्थव्यवस्था, ऑप्शन डी भूमिगत अर्थव्यवस्था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए मौद्रिक अर्थव्यवस्था। अगला क्वेश्चन देखिए, मैक्रो शब्द की उत्पत्ति हुई, मैक्रो शब्द की उत्पत्ति हुई है। ऑप्शन ए ग्रीक भाषा से, ऑप्शन बी लैटिन भाषा से, ये गलत टाइप हुआ है, ये लैटिन भाषा है, ऑप्शन सी अंग्रेजी भाषा से, ऑप्शन डी फ्रांसीसी भाषा से। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए ग्रीक भाषा से। अगला क्वेश्चन देखिए, आधुनिक समष्टि अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? ये एडम स्मिथ को, ऑप्शन बी मिल को, ऑप्शन सी कीन्स को, ऑप्शन चार ऑप्शन डी फ्रीडमैन को। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी कीन्स को। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय आय, राष्ट्रीय आय है स्कंद अवधारणा, प्रवाह अवधारणा, ऑप्शन सी स्थैतिक अवधारणा, ऑप्शन चार डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी प्रवाह अवधारणा। अगला क्वेश्चन देखिए, किस प्रकार की अर्थव्यवस्था में घरेलू आय राष्ट्रीय आय के बराबर होती है? यानी कि घरेलू घर की जो आय है वो राष्ट्रीय आय के बराबर होती है, किस स्थिति में होती है? ऑप्शन ए खुली अर्थव्यवस्था में, ऑप्शन बी बंद अर्थव्यवस्था में, ऑप्शन सी ए बी दोनों, ऑप्शन डी न तो एक और न ही बी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी बंद अर्थव्यवस्था में। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय आय का भाग नहीं है, राष्ट्रीय आय का भाग नहीं है। बेरोजगारी भत्ता ऑप्शन ए, ऑप्शन बी वृद्धा पेंशन, ऑप्शन सी कृषि, ऑप्शन डी लाभ। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी लाभ। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत की राष्ट्रीय आय में किस क्षेत्र का सबसे बड़ा योगदान है? ऑप्शन ए कृषि का, ऑप्शन बी सेवा क्षेत्र का, ऑप्शन सी निर्माण क्षेत्र का, ऑप्शन डी लघु उद्योग का। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सेवा क्षेत्र का। अगला क्वेश्चन देखिए, एक देश की राष्ट्रीय आय को कहा जाता है सकल घरेलू उत्पाद, ऑप्शन बी सकल राष्ट्रीय उत्पाद, ऑप्शन सी शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद, ऑप्शन डी शुद्ध घरेलू उत्पाद। तो इसका करेक्ट आंसर होगा शुद्ध घरेलू उत्पाद, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय आय की परिभाषा की आलोचना किसने की है? राष्ट्रीय आय की परिभाषा की आलोचना किसने की है? ऑप्शन ए मार्शल ने, ऑप्शन बी पीगू ने, ऑप्शन सी फिशर ने, ऑप्शन डी कीन्स ने। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी कीन्स ने। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय आय का संबंध है। ऑप्शन ए मजदूरी और लगान से, ऑप्शन बी ब्याज और लाभांश से, ऑप्शन सी वेतन और फीस से, ऑप्शन डी ये सभी से। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी ये सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय राष्ट्रीय आय समिति की परिभाषा दी गई। भारतीय राष्ट्रीय आय समिति की परिभाषा दी गई। ऑप्शन ए उन्नीस सौ इक्यावन में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ तिरपन में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ पचपन में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ पचास में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ इक्यावन में। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में राष्ट्रीय आय व प्रति व्यक्ति आय कम होने का क्या कारण है? ऑप्शन ए जनसंख्या में वृद्धि, ऑप्शन बी श्रमिकों की अकुशलता, ऑप्शन डी दोषपूर्ण सामाजिक व्यवस्था, ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी ये सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय अर्थव्यवस्था 2022-23 में कृषि की प्रधानता है। ऑप्शन ए छप्पन पॉइंट पाँच प्रतिशत, ऑप्शन बी चौवन पॉइंट छः प्रतिशत, ऑप्शन सी पचपन पॉइंट चार प्रतिशत, ऑप्शन डी अट्ठावन पॉइंट पाँच प्रतिशत। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए छप्पन पॉइंट पाँच प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, प्रोफेसर पीगू ने राष्ट्रीय आय का मापक किसे माना है? ऑप्शन ए मुद्रा को, ऑप्शन बी वेतन को, ऑप्शन सी ब्याज को, ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए मुद्रा को। प्रोफेसर पीगू ने राष्ट्रीय आय का मापक माना है मुद्रा को। क्वेश्चन नंबर उनतीस, सकल राष्ट्रीय उत्पाद के कारक है। सकल राष्ट्रीय उत्पाद के कारक है। ऑप्शन ए उपभोग व्यय, ऑप्शन बी सरकारी व्यय, ऑप्शन सी शुद्ध कारक भुगतान, ऑप्शन डी ये सभी। तो बताइए स्टूडेंट्स, इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी ये सभी।
अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी, यदि साधन लागत बाजार मूल्य से अधिक है तो, यदि साधन लागत बाजार मूल्य से अधिक है तो ऑप्शन ए अप्रत्यक्ष कर ज़्यादा होगा सब्सिडी से, ऑप्शन बी अप्रत्यक्ष कर कम होगा सब्सिडी से, ऑप्शन सी अप्रत्यक्ष बराबर होगा सब्सिडी के, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो डियर स्टूडेंट्स इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी अप्रत्यक्ष कर कम होगा सब्सिडी से। अगला क्वेश्चन देखिए, घरेलू कारक आय, घरेलू कारक आय का दूसरा नाम है, घरेलू कारक आय का दूसरा नाम है ऑप्शन ए कारक लागत पर एनडीपी, ऑप्शन बी कारक लागत पर जीडीपी, ऑप्शन सी कारक लागत पर एनएनपी, ऑप्शन डी कारक लागत पर एनएनपी। तो डियर स्टूडेंट्स इसका करेक्ट आंसर होगा कारक लागत पर एनडीपी, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय आय के बराबर है ऑप्शन ए शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद माइनस सब्सिडी प्लस कर यानी कि टैक्स, ऑप्शन बी शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद प्लस अप्रत्यक्ष कर प्लस सब्सिडी, ऑप्शन सी शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद माइनस अप्रत्यक्ष माइनस सब्सिडी, ऑप्शन डी सकल राष्ट्रीय उत्पाद माइनस सब्सिडी प्लस कर। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद प्लस अप्रत्यक्ष कर प्लस सब्सिडी। अगला क्वेश्चन देखिए, उपभोक्ता एवं बचत के लिए घरेलू क्षेत्र में उपलब्ध शुद्ध राशि है। ऑप्शन ए राष्ट्रीय आय, ऑप्शन बी व्यक्तिगत आय, ऑप्शन सी सरकारी आय, ऑप्शन डी व्यक्तिगत प्रयोज्य आय। यानी कि घर, ये इसका क्या मतलब है, उपभोक्ता एवं बचत के लिए घरेलू क्षेत्र में शुद्ध राशि पूछ रहा है कौन सी है। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी व्यक्तिगत प्रयोज्य आय। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय आय के संबंध में प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन ए GNP, option B NNP, option C NI, option D ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, प्राकृतिक बेरोजगारी की अवधारणा किसने दी? प्राकृतिक बेरोजगारी की अवधारणा किसने दी? ऑप्शन ए पीगू ने, ऑप्शन बी मार्शल ने, ऑप्शन सी रॉबिन्स ने, ऑप्शन डी फ्रीडमैन ने। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी फ्रीडमैन ने। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, फिलिप्स वक्र के संशोधन सिद्धांत को किस नाम से जाना जाता है? फिलिप्स वक्र के संशोधन सिद्धांत को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए त्वरणवादी सिद्धांत, ऑप्शन बी अनुकूलित अपेक्षाओं की परिकल्पना का सिद्धांत, ऑप्शन सी ए व बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option B, sorry option C A एवं बी दोनों। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सैंतीस, मुद्रा स्फीति की व्यवस्था है जिसमें मुद्रा के मूल्य में ऑप्शन ए वृद्धि होती है, ऑप्शन बी कमी होती है, ऑप्शन सी समान रहती है, ऑप्शन डी ए बी दोनों। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि जब मुद्रा स्फीति की अवस्था में मुद्रा स्फीति की अवस्था है जिसमें मुद्रा के मूल्य में कमी आती है। अगला क्वेश्चन देखिए, मुद्रा स्फीति की स्थिति में आर्थिक विषमताएं, मुद्रा स्फीति की स्थिति में आर्थिक विषमताएं। ऑप्शन ए घटती है, ऑप्शन बी बढ़ती है, ऑप्शन सी स्थिर रहती है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आर्थिक विषमताएं जो होगी ये घटती है। अगला क्वेश्चन देखिए, मुद्रास्फीति हानिकारक है, मुद्रा स्फीति हानिकारक है। ऑप्शन ए व्यापारियों के लिए, ऑप्शन बी बैंकों के लिए, ऑप्शन सी श्रमिकों के लिए, ऑप्शन डी सरकार के लिए। तो ये इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी श्रमिकों के लिए।
क्वेश्चन नंबर चालीस, ये लास्ट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स। कुल बाजार, कुल ब्याज बराबर है, कुल ब्याज बराबर है। ऑप्शन ए शुद्ध ब्याज प्लस जोखिम पुरस्कार प्लस असुविधा का पुरस्कार प्लस प्रबंध का पुरस्कार। ऑप्शन ए। ऑप्शन बी शुद्ध बाजार शुद्ध ब्याज प्लस जोखिम पुरस्कार। ऑप्शन सी शुद्ध ब्याज प्लस असुविधा का पुरस्कार। ऑप्शन डी शुद्ध ब्याज प्लस प्रबंध का प्रबंध का पुरस्कार। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए शुद्ध ब्याज प्लस जोखिम पुरस्कार प्लस असुविधा का पुरस्कार प्लस प्रबंध का पुरस्कार। तो डियर स्टूडेंट, आपके चालीस क्वेश्चन लेकर आया था मैं। अगली क्लास में फिर लेकर आएंगे आपके लिए अच्छे से अच्छे क्वेश्चन, जिससे कि एग्जाम में आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। धन्यवाद।